नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल online tutorial guruji पर। I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अपनी पिछली तीन वीडियोस में मैंने आपको बताया है कि आप अपने pf को यानी प्रोविडेंट फंड को ऑनलाइन कैसे निकलवा सकते हैं या कैसे क्लेम कर सकते हैं। उन तीनों वीडियोस में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया। सबसे पहली वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप अपना यूएएन नंबर सबसे पहले कैसे प्राप्त करेंगे, उसके बाद अपने pf के अकाउंट को कैसे एक्टिवेट करेंगे और तीसरी वीडियो में फाइनली आप कैसे अपने pf के पैसे को क्लेम करेंगे। जी हाँ, अगर आपने तीनों वीडियोस नहीं देखी हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। इनका लिंक आपको ऊपर दिए गए आई बटन में आपको यहाँ कहीं दिख जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि एक बार आपने क्लेम का form सबमिट कर दिया ऑनलाइन, उसके बाद अगर आप चाहें तो अपने pf claim को ऑनलाइन Track कर सकते हैं और जान सकते हैं कि आपका जो pf का जो पैसा है वो कितने दिन में आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा या कितने दिन में आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक देखें क्योंकि ये वीडियो भी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इससे आप अपने pf के स्टेटस को ऑनलाइन Track कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
online tutorial guruji की इस वीडियो को देखने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। सब्सक्राइब का बटन दबाने के बाद इस बेल आइकन को दबाकर हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं।
सबसे पहले अपने कंप्यूटर के इंटरनेट ब्राउजर को ओपन कीजिए। उसके बाद आपको ऊपर दिए गए एड्रेस बार में W W W dot E P F India dot G O V dot in website को फिल करके ओपन कर लेना है। दोस्तों, ये pf की ऑफिशियल वेबसाइट है। वेबसाइट ओपन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। अब यहाँ पर आपको our service पे क्लिक करके फॉर एम्प्लॉयज वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे ये देखिए मेंबर यूएन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कुछ इस तरह का पेज आपके सामने खुलेगा। अब यहाँ पर आपका यूएन और पासवर्ड डाल के सिंपली आप साइन इन कर लीजिए। साइन इन करने के बाद ये देखिए आपका अकाउंट का डैशबोर्ड कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसमें आपको ऊपर ऑनलाइन सर्विसेज वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ट्रैक क्लेम स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये देखिए आपका जो क्लेम का स्टेटस आपको शो हो जाएगा। अब इसमें लिखा हुआ है online claim submitted at portal, यानी ये आपके क्लेम का स्टेटस है और ये आपका टाइम टू टाइम चेंज होगा। यहीं से आपको पता लगेगा कि आपने जो pf निकलवाने के लिए एप्लीकेशन जमा की है उसका क्लेम जो सेटलमेंट है वो कहाँ तक पहुंची है। तो ये आपका लाइव स्टेटस आप हर एक हफ्ते के बाद जब तक आपका पैसा अकाउंट में नहीं आ जाए यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये देखिए आपने जितने भी क्लेम लिए होंगे उन सब की हिस्ट्री भी आपको नीचे से दिख जाएगी। फिलहाल यहाँ एक ही क्लेम लिया हुआ है इसलिए एक ही की डिटेल जो शो हो रही है। इसके बाद आप अपनी आईडी से लॉग आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो छोटी सी प्रोसेस जिससे आप अपने pf अकाउंट की क्लेम स्टेटस को ऑनलाइन Track कर सकते हैं। दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी या अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो मैं नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही साथ जाने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि आपका एक लाइक इस वीडियो को न जाने कहां से कहां तक पहुंचा सकता है।
और साथ ही इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि जो आपने आज सीखा है वो आपके दोस्तों को भी सीखने को मिले। दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसी ही काम की वीडियोज़ हम रोजाना आपके लिए लेके आते रहते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। हम जल्द ही एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।